दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि एक पाइप के नीचे एक सपोर्ट लगता है, ठीक है। तो इस सपोर्ट के बारे में आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में कि इसको कैसे हम लोग बनाते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको ड्राइंग सपोर्ट का जो डिटेल होता है, सपोर्ट ड्राइंग में आप देखेंगे तो ये इसका लेंथ दे देगा कि हमको बॉटम से कितना डाउन में जाना है, ठीक है। लेकिन आपको ये साइड वाला प्लेट का लेंथ आपको नहीं देगा, ओके। तो मान लीजिए आपका जो भी पाइप का साइज है उसके अकॉर्डिंग आप लोग इसमें हाफ ओडी प्लस करके और ये लेंथ करके इतना लंबा कर लेंगे। लेकिन ये आपको निकालने के लिए ये कितना डिग्री पे जाएगा ये सब आपको जानने के लिए फार्मूला का आवश्यकता पड़ेगा, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी के इस वीडियो में फिर से एक बार स्वागत है। सो स्टार्ट करते हैं। तो आपको सबसे पहले ये चीज़ बनाने के लिए, ठीक है, आपको पाइप का साइज़, ओके, और फार्मूला, ठीक है, मेजरमेंट टेप और प्लेट और साइंटिफिक कैलकुलेटर, ठीक है। तो फार्मूला तो मैं आपको बता दूंगा इसको कैसे निकालने का। प्लेट तो मान लीजिए आपको सपोर्ट डिटेल में देखेंगे, आपको 10 mm का प्लेट का बनाना है, 15 mm का, 20 mm का, जो भी है, ठीक है, वो पाइप के डायमेंशन के हिसाब से वो होता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे, ओके। तो जैसे कि मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने इसमें 600 mm डाल दिया, ठीक है। 600 mm का मैंने एक डायमेंशन ले रखा है, ओके। अभी ये 600 mm में क्या करना है, कुछ ऑफिशियल नहीं है, जैसे किसी पाइप का मैं आईडी ओडी नहीं लिखा हूँ यहाँ पे, बस वैसे लिख के रखा हूँ ताकि आप लोग को समझ में आ जाए, ठीक है। अभी जो आपको पाइप साइज है वहाँ पे आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे 600 ले लिया, ओके। और यहाँ से यहाँ तक का साइज मैं आपको 400 mm दे रहा हूँ, ठीक है। 400 mm बोले तो ये सेंटर से है अगर, तो 200 mm इधर हो गया, 200 mm इधर हो गया, ठीक है। तो इसको कैसे निकालेंगे तो देख लीजिए, अगर ये 300 mm है तो यहाँ से सेंटर से यहाँ तक ये 600 mm है तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका हाफ हाफ करेंगे तो 300 mm होगा। तो आप यहाँ से इसको ऐसे मिला लें, ये भी 300 mm हो गया, ओके। और यहाँ से इसको आप मिला लें, ये भी 300 mm हो गया, ओके। लेकिन यहाँ पे एक आप इसको खींचे, ठीक है, जो कि आपका 200 mm हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका फुल लेंथ आपको मालूम चल गया कि 300 है, ये भी 300 है और ये आपका 200 हो रहा है, ठीक है। तो ये आपको निकालना है, सिर्फ यहाँ से यहाँ तक का निकालना है। तो इसको कैसे निकालेंगे इसी चीज़ के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो वीडियो बिना स्किप के लास्ट तक देखिए, आपको टोटली समझ में आ जाएगा कि ये प्लेट का लेंथ आप लोग कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए कोण हो गया और ये लंब हो गया, ठीक है। आपको आधार निकालना है, ठीक है। तो सिंपली आपको फार्मूला आपको मालूम है कि अंडर रूट में हमारा कोण का स्क्वायर हो जाएगा माइनस लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ओके, तो अंडर रूट में हमारा कौन हमारा कितना है 300 mm स्क्वायर माइनस लंब हमारा कितना है 200 mm स्क्वायर। अगर आप इसको सॉर्ट आउट करेंगे, ठीक है, अगर आप इसको कैलकुलेटर में करेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। मैं वैसे कैलकुलेटर में आपको mobile स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा तो वहाँ पे आप जान सकते हैं। मैं इसको सॉल्व करके दिखा भी देता हूँ, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो आपका 223.60, ठीक है, 223.60 mm इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका 223 mm, 224 आप कर लें इसको, ठीक है। इसका डायमेंशन हो गया आपका 224 mm। ओके, अभी 224 mm में अभी आपको ये निकालना है, जैसे कि आपका यहाँ से ये वाला लेंथ आपको ज्ञात करना है, ठीक है, कि ये कितना, ये तो मान लीजिए आपका मिल गया, जो भी आपका डायमेंशन सपोर्ट ड्राइंग में आपको डिटेल देगा। अभी वहाँ से कितना ओवर जा रहा है, कितना ऊपर जा रहा है, इसका डायमेंशन आपको निकालना है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अभी मान लीजिए 300 mm आपका ये दे रहा है, यहाँ से यहाँ तक या यहाँ से यहाँ तक आपका 300 mm है, 300 ओके माइनस 224 आप अगर कर देंगे तो 76 mm आपका आंसर होएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का 76 mm हमारा ये हाइट हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक का। तो अभी मान लीजिए ये आपका प्लेट जो भी हो आपका ड्राइंग सपोर्ट डिटेल में आपको देगा या कोई भी देगा तो ये आपको ज़रूर देगा हाइट उसका कितना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये प्लेट आपको कितना का निकालना है यही आपको निकालना होगा। तो ये चीज़ मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया कि आप लोग इसका लेंथ आप लोग कैसे निकालेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ आप लोग को बता दूं, जैसे कि मान लीजिए मैंने ये तो तीन प्लेट का ही बता दिया, 1, 2 और ये 3। अभी कई में ऐसा होता है कि जैसे ज़्यादा हैवी वेट का पाइप होता है तो उसमें थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, इसमें एक एक प्लेट और ये बढ़ा देगा, ठीक है। तो इसका डायमेंशन हम लोग कैसे निकालेंगे इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं सही जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।